ब्लॉग चैनल बनाते समय कौन कौन सी सेटिंग्स करनी चाहिए। फ्रेंड्स, क्या होता है कि हम अपना ब्लॉग चैनल बनाते समय कुछ सेटिंग्स होती है जिन्हें करना हम भूल जाते हैं या फिर हमको पता ही नहीं होता। ऐसे में फ्रेंड्स अगर वो सेटिंग हम नहीं करते हैं तो हमारा चैनल सर्च में नहीं आता है और जब हम अपनी चैनल पे वीडियो अपलोड करते हैं तो वीडियो भी हमारी सर्च में नहीं आती है। तो फ्रेंड्स इसके साथ और कई सारी सेटिंग्स होती है जिन्हें करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स वो कौन कौन सी सेटिंग है जिन्हें आपको करना चाहिए, तो फ्रेंड्स आज वहीं इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन जो सेटिंग बताने वाला हूँ फ्रेंड्स वो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और फ्रेंड्स अगर आप कुछ दिन पहले चैनल बना चुके हैं या फिर नया चैनल बनाने वाले हैं तो आप दोनों इस वीडियो को देख सकते हैं, दोनों लोग इस सेटिंग्स को कर सकते हैं। क्या होता है कि हम जल्दबाजी में चैनल बना लेते हैं और सेटिंग करना भूल जाते हैं, तो लोग सोचने लगते हैं कि अब हम क्या करें, क्या फिर दोबारा से सेटिंग कर सकते हैं। तो हाँ, आप कर सकते हैं। इस वीडियो को ध्यान से देखिए, देखने के बाद से ये सेटिंग कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, सारा सेटिंग्स आज हम आपको बताने वाले हैं। और एक बात यहाँ पे फिर क्लियर कर दूं कि हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो, लेकिन मैं जो तरीका बताने वाला हूँ फ्रेंड्स आज आप देख लेंगे तो आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आपके चैनल पे नहीं आएगा। तो चलिए बिना समय गए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले फ्रेंड्स हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन साइड में आपको दिख रहा होगा। ठीक है, अब फ्रेंड्स यहाँ पे आने के बाद से हम आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि आपको अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और डेस्कटॉप साइट मोड में टिक लगा लेना है। जैसे कि यहाँ पे हमने अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया अपने फ़ोन में, और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद से इसमें अपने यूट्यूब चैनल को ओपन कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यूट्यूब चैनल यहाँ पे ओपन हो गया। ठीक है, ओपन होने के बाद फ्रेंड्स आपको सेटिंग कौन कौन सी करनी है वही बताने वाले हैं। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, नीचे की तरफ यहाँ पे आना है। देखिए नीचे की तरफ आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। ठीक है, यहाँ पे नीचे आपको छोटा सेटिंग का आइकन दिखेगा। ठीक है, इस पे क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपके सामने एक सेटिंग का बॉक्स खुल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे जनरल लिखा हुआ है। ठीक है, आप देख सकते हैं, मैं बड़ा अभी नहीं कर पाऊंगा, इतना छोटा, लेकिन जूम करके कोशिश करूंगा दिखा सकूं। यहाँ पे जनरल लिखा हुआ है, उसके नीचे चैनल लिखा हुआ है, चैनल पे क्लिक करना है। ठीक है, अब चैनल पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आपको बेसिक इन्फो पहले नंबर पे दिखेगा। चैनल में बेसिक इन्फो पहले नंबर पे जो ब्लू कलर में आपको दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पे कंट्री आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इंडिया से हूँ तो इंडिया मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये आपको कर लेना है। और यहाँ पे कीवर्ड्स, ये हर हम वीडियो में बताते हैं कि आपको कीवर्ड्स का यूज कर लेना है अपने चैनल कीवर्ड्स और अपने चैनल पे जो भी वीडियो लाने वाले हैं उससे रिलेटेड कॉमन कीवर्ड्स इसमें डाल लेना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कीवर्ड्स अब एक काम कैसे करता है और कहाँ पे काम करता है, ये कीवर्ड्स वो है फ्रेंड्स जिससे आपका चैनल सर्च में आता है, ठीक है। अब मान लीजिए आपका ब्लॉगिंग का चैनल है तो लोगों को कैसे पता चलेगा, आपने तो बस अपना चैनल नेम दिया है, तो लोगों को कैसे मतलब जब कोई कीवर्ड डालेंगे सर्च बॉक्स में तो कैसे आपका चैनल सर्च में आ पाएगा, तो इसी कीवर्ड के माध्यम से आपका चैनल सर्च में आता है। तो यहाँ पे वही कीवर्ड लिखना होता है, जैसे कि आप अपना देख सकते हैं हम अपने चैनल का नाम लिख रखे हैं और यहाँ पे ब्लॉग्स लिख रखे हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं देख सकते हैं मेरे चैनल का नाम जो है चेंज कर दिए हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कृष्णा ब्लॉग्स लिख रखा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं क्या करूँगा, इसको देखिए कुछ इस तरीके से मैं हटा दे रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैंने अपने चैनल का नाम रखा है देवरिया, देवरिया का लड़का, ठीक है। ये हमारा कीवर्ड हो गया। इस तरीके से आपको अपने चैनल का कीवर्ड लिखना है। और यहाँ पे हम अपना नाम भी लिख रखे हैं और यहाँ पे देख लेंगे और देख सकते हैं यहाँ पे भी कीवर्ड अपने चैनल का एक स्पेस देकर लिखे हैं और एक बिना स्पेस के लिखेंगे। तो फिर यहाँ पे लिख लेंगे देवरिया का लड़का, ठीक है। इस तरीके से लिख लेंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हमको अब ये भी लिखना है कि हम अपने चैनल पे जो वीडियो लाएंगे किस टाइप का लाएंगे, ब्लॉग से रिलेटेड लाएंगे, टेक लाएंगे, जो भी कैटेगरी होगा आपको ये मालूम होना चाहिए कि हम किस टाइप की वीडियो लाने वाले, उसी टाइप का कीवर्ड इसमें जैसे लिख लेना है आपको, ठीक है। जैसे कि हम ब्लॉग अपना चैनल बनाए तो यहाँ पे ब्लॉग्स लिख लिए हैं और यहाँ पे ब्लॉग लिखे हैं, फैमिली ब्लॉग लिख दिए हैं, ब्लॉग वीडियो लिख दिए हैं, ताकि लोग उसको सर्च करेंगे तो हमारा चैनल सर्च लिस्ट में आएगा ही आएगा। तो ये सेटिंग आपको कर लेनी है, ठीक है। मैं इसे छोटा करता हूँ यहाँ पे। अब सेटिंग एक करने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखिए मैंने यहाँ पे जो चेंजेस करना था वो तो कर लिया, सेटिंग कर लिया। बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन थी कि हमारा चैनल पहले बना चुके हैं तो अब किस तरह करें, तो हमने भी पहले बना चुका है, इसीलिए मैंने आपको सामने यहाँ पे एडिट करके दिखाया। इस तरीके से चैनल कीवर्ड लिखा जाता है, ठीक है। अब इसको करने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड तो आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको नो सेट देख सकते हैं, no set this channel as not made for kids. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये है फ्रेंड्स कि आपका चैनल जो है उस पर जो वीडियो लाने वाले हैं बच्चों के लिए ला रहे हैं या बड़ों के लिए, ठीक है। अगर बड़ों के लिए ला रहे हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं सेकेंड नंबर पे हमने ट्रिक लगा रखा है, इस पे ट्रिक लगा लेना है। अगर बच्चों के लिए है, ठीक है, बच्चों के लिए तो ऊपर वाले पे ट्रिक लगा लेना है। यहाँ पे ब्लैक कलर में आपको ट्रिक लगा हुआ दिख रहा है, वो ट्रिक लगा लेना है अगर बच्चों के लिए। अब बड़ों के लिए है तो बीच वाले पे ट्रिक लगा लेना है, ठीक है।
ये करने के बाद से फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, ठीक है। यहाँ पे अब आपको कुछ नहीं करना। अब यहाँ पे फीचर्स एलिजिबिलिटी है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। अब आपको यहाँ पे अपलोड डिफ़ॉल्ट पे आना, ठीक है, अपलोड डिफ़ॉल्ट पे, ठीक है। यहाँ पे आएंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आप वो चीज़ लिख सकते हैं जो चाहते हैं कि आप अपने टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में जो भी वीडियो अपलोड करें तो टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग होता है, उसमें आपको कुछ लिखना ना पड़े, ऐसा कॉमन शब्द है जो एक ही बार लिख दे ताकि वो ऑटोमेटिक अपने आप से लिख जाए उसमें। तो ये वहाँ से होता है, देख सकते हैं बेसिक इन्फो है। यहाँ पे अगर लिख किसी को अगर टैग करना चाहते हैं तो यहाँ पे टाइटल में लिख कर छोड़ देंगे और जो भी वीडियो अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिक वो आ जाएगा आपकी टाइटल में वो, ठीक है। तो ये यहाँ पे करना होता है। और डिस्क्रिप्शन में आप चाहें तो जो डिस्क्लेमर होता है अपने चैनल के बारे में लिख सकते हैं, अपना जो जो मतलब एफिलिएट अगर करते हैं तो वो लिंक भी आप डाल सकते हैं, फेसबुक अकाउंट का लिंक डाल सकते हैं, जो आपको बार बार ना डालना पड़े, इसलिए यहाँ पे डाला जाता है। तो फिलहाल मैं इसे खाली छोड़ दिया हूँ, अपने वीडियो के हिसाब से मैं अपलोड करता रहता हूँ। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे विजिबिलिटी लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये होता है फ्रेंड्स कि आपकी वीडियो अपलोड होते टाइम किस मोड में अपलोड हो रहा है, यानी पब प्राइवेट में हो रहा है या पब्लिक में हो रहा है या अनलिस्ट में हो रहा है। तो यहाँ पे आपको अनलिस्ट ट्रिक लगा लेना है, यानी जब भी आपकी वीडियो अपलोड करते समय अनलिस्ट मोड में ही अपलोड करें, ठीक है। ये ठीक है, यहाँ पे ये वाला सेटिंग आपको कर लेना है। अब यहाँ पे टैग, अगर कोई कॉमन टैग है, जैसे कि आपका चैनल नेम, आप चाहते हैं कि आपके चैनल नेम आपके टैग में हमेशा लिख जाए अपने आप से, तो यहाँ पे आप टैग लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ अपने चैनल का नाम, ठीक है, वो टैग है। जैसे कोई भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो ये टैग हमको बार बार लिखना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे लिख कर दिखा देता हूँ, देवरिया देवरिया का लड़का, ठीक है, एक टैग हो गया। अब यहाँ पे फिर मैं एक सटा कर लिख दूंगा, देवरिया का लड़का, ठीक है। ये दो टैग हम कॉमन टैग है, यानी हम हर वीडियो में लिखना चाहेंगे और ये टैग मैं एक ही बार लिख देता हूँ कि हमको बार बार ये लिखना ना पड़े, ठीक है। ये सेटिंग आपको कर लेनी है। अब आपको यहाँ से करने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे परमिशन पे आ जाते हैं, देखते हैं यहाँ पे कुछ सेटिंग, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे कम्युनिटी में आना है, यहाँ पे भी आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे जो सेटिंग है वो आपको छोड़ देना है, कुछ नहीं करना। और एग्रीमेंट, अब आपको यहाँ पे सिंपली नीचे की तरफ कैंसिल और सेव का बटन है, ठीक है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। कि सेव पे क्लिक किया हमने और ये सेटिंग जो है सेव्ड हो गया। अब ये सेटिंग सेव्ड होने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं म्यूजिक का एक आइकन नीचे की तरफ है और उसके ऊपर पेंसिल का आइकन है, ठीक है। पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही पेंसिल वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको क्लिक करना है यहाँ पे ब्रांडिंग पे, ठीक है। ऊपर लेआउट लिखा है, उसके बाद ब्रांडिंग। अभी यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपना चैनल का जो लोगो है वो लगा सकते हैं या फिर अपना फोटो लगा सकते हैं, ठीक है। और दूसरे नंबर पे फ्रेंड बैनर यानी आपका चैनल आर्ट होता है वो है, वो दूसरे नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं, दूसरे नंबर पे है। यहाँ से आप अगर चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, अगर पहले बना चुके हैं तो चेंज भी दोनों कर सकते हैं, ठीक है। और लगाना चाहते हैं नया तो नया भी लगा सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे वो जो ब्रांडिंग वाटरमार्क होता है वो यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। ये भी आपको कर लेना है। और यहाँ पे बेसिक इन्फो पे आना है। अब बेसिक इन्फो पे आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत से लोग अपना जो, जो देख सकते हैं यहाँ पे channel name and description, channel name भी आप एडिट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं अगर कुछ वर्ड गलत हो गया है तो। यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं देवरिया कलर का हमने लिखे हैं, मान लीजिए कुछ गलत हो गया तो एडिट पे यहाँ पे पेंसिल पे क्लिक करके यहाँ पे हम चेंज भी कर सकते हैं, देख सकते हैं चेंज भी यहाँ से कर सकते हैं। तो फिलहाल मेरा ये ठीक है तो मैं इसको एडिट नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स ये डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे डिस्क्रिप्शन है, ये डिस्क्रिप्शन कहाँ पे शो होता है फ्रेंड्स, जब आपका चैनल कोई आएगा, आपके चैनल पे कोई आएगा, वीडियो देख देखा देखता रहेगा आपका वीडियो और चैनल पे आ जाएगा और आपके अबाउट में जाएगा वहाँ पे, तो अबाउट में यही डिस्क्रिप्शन दिखता है। और हम जब लाइव आते हैं फ्रेंड्स, बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि सर हमारे चैनल को चेक कीजिए, हम डिस्क्रिप्शन देखते हैं उसमें हैशटैग वगैरह यूज कर देते हैं और लिखते कुछ मतलब कोई कोई तो लिखते ही नहीं है। तो इसमें अपने चैनल के बारे में लिखना चाहिए फ्रेंड कि देख, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिख रखा है हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे देवरिया का लड़का चैनल पर। इस तरीके का आपको अपने चैनल के बारे में लिख लेना है, ठीक है। बस यही, इसमें हैशटैग नहीं लग, डालना है और अपना जो यूआरएल लिंक होता है वो सब इसमें नहीं डाला जाता, लिंक कहीं और से ऐड किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे ये सब लिख लेना है। अब लिखने के बाद से फ्रेंड देखिए चैनल यूआरएल, आपका चैनल यूआरएल यहाँ पे दिख रहा है। अब जो लिंक अगर डिस्क्रिप्शन में लिंक डालना चाहते हैं तो वो कहाँ से कर सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ नीचे देख सकते हैं लिंक से लिखा हुआ है, ठीक है। लिंक्स पे उसके नीचे ब्लू कलर में ऐड लिंक्स लिखा हुआ है, लिंक लिखा हुआ है, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे तो अब जिस भी मान लीजिए आपका फेसबुक का आईडी अकाउंट है या इंस्टाग्राम का है या फिर आपका और कोई चैनल है यूट्यूब पे, तो वो चैनल का लिंक यहाँ पे आप ऐड पे क्लिक करेंगे, ऐड लिंक पे, तो यहाँ पे लिंक आपसे मांगेगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं लिंक, लिंक टाइटल, आपका टाइटल यानी टाइटल जैसे कि इंस्टाग्राम का है, फेसबुक का है, तो यहाँ पे अपना वो लिख लेना है, इंस्टाग्राम लिख लेना है, ठीक है। और लिंक को यहाँ पे पेस्ट कर देना, ठीक है। मैं छोटा करके दिखाऊं, देख सकते हैं दो बॉक्स है, एक में टाइटल यहाँ पे लिखना है और दूसरे वाले बॉक्स में आपका अपना लिंक पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो एक करने के बाद से ये आपके डिस्क्रिप्शन में वो लिंक आ जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये जब डिस्क्रिप्शन कोई भी बंदा देखेगा तो आपका लिंक वहाँ पे फेसबुक का, इंस्टाग्राम का दिखने लगता है। तो ये आपको कर लेना है। यहाँ पे आप पांच लिंक ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद से आप चाहें तो अपना जो ईमेल एड्रेस होता है, अगर मान लीजिए बिजनेस इंक्वायरी के लिए किसी अगर कोई स्पॉन्सर के लिए आपको कोई कांटेक्ट करना चाहिए तो यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस भी दे सकते हैं, ठीक है। ये सब करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो ये सेटिंग है फ्रेंड्स पूरा कर चुका हूँ, तो यहाँ पे आप मुझे करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर नहीं किए हैं तो सारा सेटिंग यहाँ पे जो जो मैंने बताया वो कर लेना है, ठीक है। अब ये करने के बाद से फ्रेंड्स अब आपको कुछ करना नहीं है, सिंपली डैशबोर्ड पे आ जाना है। अब देख सकते हैं अब हमारा ये जो चैनल है पूरी तरीके से मतलब ऑप्टिमाइज हो गया। हम कहते हैं कि अपने चैनल को ऑप्टिमाइज कर लो तो लोग समझ नहीं पाते। ऑप्टिमाइज का मतलब ये होता है कि अपने चैनल को सजा लो, जैसे कि जो जहाँ चीज़ रहना चाहिए वो वहाँ पे कर लो और जो सेटिंग है उसको पूरी तरीके से अच्छे से कर लो, ठीक है, वहीं ऑप्टिमाइज होता है, ठीक है फ्रेंड। तो हमारा चैनल का ऑप्टिमाइज पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं इसको कैंसिल कर दूँ, ठीक है। हाँ, तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स यह वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया और ये वीडियो काफ़ी आप लोगों को नॉलेज इससे मिला होगा और जो भी प्रॉब्लम आपकी थी सॉल्व हो चुका होगा। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप thanks hello hi लिख सकते हैं, ठीक है, एक प्यारा सा शब्द लिख सकते हैं। और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।